आज हम बना रहे हैं बाजरी का चीला, उसकी मैंने यहां पर सामगरी लिखवाई आपको, तो इसके लिए हमने बाजरी काटा लिया है 500 ग्राम, और हमने लिया है बेसन जो 50 ग्राम, बेसन किसलिए मिला रहे हैं, कि बाजरी काटा केला अगर हम बनाएं, उसके चीले को तो वो फटेगा इसलिए अपन थोड़ा सा उसमें बेसन को यूज करेंगा ना तो और फिर लेना है मुझे एक प्याज तो चालों के लिए एक प्याज काफी है उसमें लेना है हमें एक गाजर वो गाजर हमें कद्दू कस करके उसमें जालना है ना और हरी मिर्च लेनी है हमें दो और हरी मिर्च के बाद में हमें लेना है हरा धनिया थोड़ा सा और उसके बाद में लेला है लाल मिर्ज पाउडर एक बड़ा चमच ठीक है सबसे पहले मैंने लिया है यहां पे बाजरे काटा और बेसन मैंने दोनों को मिक्स कर दिया है अब मैं डाल रहे हूं इसके अंदर चोकिये हुए प्याज प्याज हमेशाब बारी काटनी होंगे ठीक है यह मैंने प्याज डाल दिये इसमें अब मैं डाल रहे हूं यहां पे हरी मिर्ची कटी हुई जो मैंने बारीक बारी काट ली थी ठीक है अब मैं डालती हूं यहां पे हरी पत्ति हरे धनिय की पत्ति अब इसमें डाल जी हो एक बड़ा चम्मच लाल मिच एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर आदा चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच जीरा अब मैंने डाला है यहाँ पर कद्दू कस्किया हुआ गाजा चिक है सारी चीजों को मिक्ष कर रही हूँ मैं देख लेती हूँ इसमें कितना पानी है क्योंकि गाजर बहुत सारा पानी चोड़ती है मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है अब मैं इसमें डालूँगी पानी जो मैं थोड़ा-थोड़ा करके डालूंगी उसको हाथ की साइता से ही मैं गोल बनाओंगी मैंने यह mission बना दिया है मैंने यह medium size का ही mission बनाया है हाथ की साइता से नमस्ते मेरा नाम सुमीता है मैं यहां युव जगरती में 90 मैलाओं को जो training दे रही है पहले माईलाओं वाद देऊंगे युवाजावर्ति को नाबाड को कि ऐसी ट्रेनिंग समय परवाइड करवाई जो कि हम हर महिलाओं को मिलेट्स के उपर यह ट्रेनिंग दे रहे हैं तो हर महिला खुश है क्या था कि पहले मैदे की चीज़े खाते थे बच्चे महिला हैं बुजूर्ग सब को क्योंकि अब हम चा रहे हैं कि हर महिला और उनके बच्चे बाजरे के प्रोड़क्ट खाएं जिससे उनको कोई भी नुक्षान ना हो क्योंकि मैदा खाके हर कोई प्रेशान है और अब बाजरे से उनको पोश्टिक आहार मिलेगा जिसमें प्रोटिन फाइवर विटामिन्स की बहुत सारी मात्रा होती है तो मैं हर महिलाओं को इनको ये भी कह रहे हूं कि आप यहां से बना के सीख के जा रहे हो तो अपने घर के जाके और बनाएं प्रैक्टिकल करके देखें अपने बच्चों को खिलाएं अपने पती को खिलाएं साससुर को खिलाएं वो खाएं बहुत ही खुशी होगी यहां पर सभी महीराओं की चेरे पर देखने लाएक खुशी है और मैं भी बहुत खुश हूँ कि मैं इन महीराओं के टेनिंग दे पाई धन्यवाद दियुआ जगती और नाबाड अरूपेशं सुनिमने गरहे बहुत Ini है औरे लाइक खुश देनि सकते हैं थाप सर्षण देखना जार खुशी है तुशी है ऑfahrbt खुशी है और मैंने दो पर दोगह सेच्वादों कि भी मैं अर भी मैं अरथ नाचर मैं बुशी है k 12 Мосे helped अब सभी को मेरा नमस्कार मेरा नाम निता सेनी है हमें नाबाड की दरब से मिलिट्स की ट्रेनिंग दी जा रही है जिसमें कल हमने बाजरे के द्वारा पकोड़े बनाने के विदी सिक आई गई और आज हमने चीला बनाना चीका और हम अपने बच्चों को यह हैल्दी खाना बहुत कोँसे हैं जिसे हम सीक कर अपने घर मेरी बनाकर बत्चों को खिला सकते हैं कि हम बाहर का खाना क्योंकि बाहर का खाना खिलाने से बच्चों की सेयत खराब हो जाती है इसलिए मैं धन्यवाद देना चाहूंगी नाबाड और रिवाजावति संस्तान को जिनोंने हमें इस परकार की ट्रेनिंग दी